जब बात हो चार दीवारी के अंदर खेले जाने वाले खेल की तो शायद स्टूकर से ज्यादा दिलचस्प और सुथ्रा खेल कोई ना हो सबस गास की जगा मेज के सबस कपड़े पर खेला जाने वाला ये खेल ज्यादा तर दो लोग इन्फरादी हैसित में खेलते हैं मेज पर पड़ी होती हैं 22 ठोस गेंदे और खिलाडियों के हाथों में होती हैं एक एक छड़ी जिसके मदद से गेंदों को मेज पर बने छे सुराखों की जानिब धकेला जाता है इसे कैरम की एक खुशनुमा शकल कहा जा सकता है आज के दोर में आम लोगों में मकबूल होता है ये खेल कभी अश्राफिया यानि अमीर लोगों का खेल समझा जाता था और उसकी वज़ा थी इसके लवाजमात टेबल से लेकर लवाजमात तक सब दरामत होते थे वो भी इंगलिस्तान जैसे महंगे मुल्क से टेबल आपको चाहिए खेलने के लिए टेबल इटसल्फ महंगा है उसमें असोसेशन का बड़ा बड़ा कॉंट्रिबूशन रहा है तो अच्छे प्लेयर को और ये ओर्डिनरी पूल टेबल जो गली गुचे पर ये गेम नहीं हो सकते आपको इसलिए आपकर जो मिडल क्लास के बच्चे हैं या लोऊर इंकम के उनको ये ऑपिचुनिटी नहीं मिलती खेलने के लिए प्रिच मैंड गेम था इलीटिस्ट कलबों में था अब ये असोसिएशन पिछले 10-12 सालों में टेबल्स फैसलाबाद में अकैडमी फॉर्म गुआ इसलाबाद में स्पोर्ट्स बोर्ड के उधर टेबल लगाएं तो लोगों को आपके प्लेयर्स निकलने लगे स्नुकर का शौक रहने वाला हर शक्स ना इस मेज को खरीदने की हैसित रखता था ना ही स्नुकर कलब वाले उतनी टेबल्स दरामत करते थे जो टेबले कुछ शौकीन अफرाद या स्नुकर कलब्स दरामत भी की वो चीन से आई जो इंगलिस्तान के मुकाबले में काफी सस्ती थी जो कम खर्चे पे कम पैसों में बनती है जो हमारे मैनुफैक्चर उनके लिए बनाते हैं लेकिन दाद दीजिए उन पाकिस्तानी कारी गुरों को जिनोंने महारत फंद से मकामी सता पर इस टेबल की तैयारी मुम्किन बनाई और ज्यादा खुश आइंद बात ये है कि पाकिस्तान में तैयार होने वाली स्नूगर टेबल का मैयार बेनलाव कौमी सता पर तैयार की जानी वाली टेबल से कम नहीं दरामत की गई एक स्नूगर टेबल 20 लाक रुपे तक में पढ़ जाती है जबके मकामी सता पर तैयार की जाने वाली बेतरीन टेबल तिर्फ साड़े तीन लाक रुपे में तैयार हो जाती है स्नूकर टेबल की मकामी सता पर तैयारी से मुल्क में स्नूकर कलब्स में इजाफा हुआ और इस खेल को फरोग मिलना शुरू हुआ यहां तक कि खेल इस कदर आम हो गया कि सिर्फ कलब्स में ही नहीं बलके गली कूचों में भी खेला जाने लगा बिच्छस बात यह है कि आज भी पाकिस्तान में क्रिकिट से ज्यादा स्नूकर खेला जाता है यह देखा जा रहा है कि पाकिस्तान में स्नूकर की जो वेल्यू है वो बढ़ती जा रही है जिस तरह से हमारे इवेंट्स हो रहे हैं और हमारे यह लोग खिलाडियों को अप्रोच किया जा रहा है हमारे जैसे बड़े लोग है इसके अलावा यह स्पोर्ट्स की लिंक से देखा जाए तो आजकल यह इंडोर आइटम में भी शुमार हो रहा है इसके अलावा आप इसे देखना चाहे तो फार्माउसिस में घरों में इसे इस तरह जी लिया जा रहा है जैसे बच्चे हमारे बाहर में जाए घर में इसको इंडोर गेम की तरह इसक्तमाल करें तो इस व्यावाद इसका चार्म कराची में काफी बढ़ रहा है यहां तक कि क्रिकट के खिलाडी भी अपने फारिँ वक्त में इस स्नुकर ही खेलते हैं स्नुकर गेलते हैं यह स्नुकर उनके घरों में मॉझूद है खुबसूरत पाए, भारी भरकम जुस्सा और जिस्म पर सब्स लेबास सजाए रखने वाली इस मेज के पीछे बहुत से कारीगरों की महारत, मशीनों की रियाजत और इसे बनवाने वाले का सरमाया लगा होता है इसलिए ये खेल दीगर खेलों के मुकाबले में महंगा समझा जाता है यूँ तो पाकिसान और पाकिसान से बाहर सनूकर की मेजें मुक्तलि साइज में दस्तियाब होती है लेकिन हर जगा इसकी बनावट मुस्ततील शकल में ही होती है आम तोर पर मेज की लंबाई इसकी चोड़ाई से दूग नी होती है शौक की हद तक तो सनूकर को किसी भी साइज की मेज पर खेला जा सकता है लेकिन किसी भी टूनमिट के लिए World Professional Billiard and Snooker Association ने मेज के साइज का एक खास मैयार मुकरर कर दिया है जिसके मताबक बड़ी मेज की लंबाई ज्यादा से ज्यादा 12 फुट और 4 ए 6 फुट तक हो सकती है जबके चोटी मेज 10 बाई 5 फुट से कम नहीं होनी चाहिए मेज में बने 6 सुराख भी इसी मैयार का हिस्सा है यानि इन 6 सुराखों का साइज भी बेन अक्वाई में मैयार के मताबक होना चाहिए ना मिली मिटर कम और ना ही ज्यादा स्नूकर टेबल की तैयारी में बन्यादी तोर पर लकड़ी, मार्बल, कपड़ा, रबड़ और चम्रा इस्तमाल होता है इसके लावा कई छोटी चीज़ें और भी इस्तमाल होती हैं जो मुक्तलिफ मराहिल में इस्तमाल होती है स्नूकर टेबल की तैयारी के लिए सबसे पहला काम मुनासिब लकडी का होना होता है लकडी को नाब तोलकर कटाई वाली मशीन पर रखा जाता है जिसमें लगा तेज बलेड उसे मुनासिब पेमाईश में काट देता है बस यही से टेबल की तैयारी का बाकाईदा आखाज हो जाता है लकडी के हिस्सों को तकसीम करने के बाद उसे रंदे यानि गिसाई के मकसूस औजार से घिस कर बिलकुल सीधा कर लिया जाता है और फिर उसे बजीध रगड़कर खुर्द्रे पन को मुकमल तोर पर खतम किया जाता है लेकिन टेबल या मेज की तैयारी काम इतना आसान नहीं कि सिर्फ लकडियों को सीधा काट कर और उन्हें चिकना करके टेबल तैयार कर ली जाए बिलकुल सीधा कर देखे बीड़कर लेगा 24 पीश्था बिलकुल सीधा कर नहीं चाहिए अब देख अब एक लगें किस निकल गा है फूरी चाहिए बदेख बन गया है स्नूकर टेबल की अंद्रोनी किनारों पर रबर की दीवार होती है जहां गेंज टक्राकर एक तो खराब होने से बचती है दूसरा शॉर्ट लगने के दौरान जो ताकत सर्फ होती है वो रबर से टक्राकर फौरी तोर पर खतम नहीं होती बलके इस ताकत को खेल में इस्तमाल किया जाता है इन फट्टियों के कौनों पर रबर लगाने के लिए हर इससे को एहतियात से ना पा जाता है और फिर इस पर सुलूशन की मदद से चस्पा कर दिया जाता है इसके बाद इधर उदर निकले हुए रबर के फालतो इससों को काट दिया जाता है लकडी की 90 की जाविये में कटाई के बाद उसे गरेंडर की मदद से मजीद चिकणा किया जाता है उसके बाद हाथ से रेगमाल के सरीए उसकी गिसाई की जाती है मजीद नफासत हासिल करने के लिए उसके बाद इसे लापी के लिए भे दिया जाता है ताके लकडी में मौझूद कुदरती छोटे मुटे सुराखों को भर दिया जाए यही वो मरहला है जब फ्रेम के इस काम के दोरान कपड़े की इंट्री होती है क्योंकि टेबल के इस मैदान का कपड़ा मैदान की तैयारी के दोरान लगता है लेकिन रबर पर कपड़ा पहले ही चड़ाना होता है ताकि फ्रेम मुकमल हो जाए टेबल के फ्रेम की तैयारी सबसे आम मरहला होता है लेकिन चूंके ये टेबल खुपसूरती और फनकारी का नमूना होती है इसलिए मशीनों के जरी लकडियों की कटाई खुपसूरत डिजाइन में की जाते हैं साथ ही लकडियों में छोटे बड़े सुराख भी की जाते हैं इनमें वो छे सुराख भी होते हैं जो स्नुकर टेबल के कौनों में गेंदे फेंकने के लिए बनाय जाते हैं जबके लकडी में बनाये जाने वाले कई दूसरे सुराखों का मकसद मकसूस टुकणों को आपस में जोड़ना होता है लकडी की जोड़ाई और फिर गिसाई मुकमल होने के बाद इस पर रंगाई का अमल शुरू होता है लकडी पर ग्लू, चौक और रंग मिलाकर ये रंगाई की जाती है रंग सुखने के बाद उसकी एक मरतबा फिर होब किसाई की जाती है ताकि रंग में चमक पैदा हो स्नूकर टेबल में एक और बहुत ही मतासर कुन चीज होती है और वो है इसके खुबसूरत पाए इन्हें बनाने वाले माहिर फनकारों की कारीगरी भी देखकर लोग हैरान होते है इन्हें खुबसूरत शकल में ढालना भी पाकिस्तानी कारीगरों की कारीगरी का मुबोलता सबूत है पाए बनाने के लिए चोड़ी लकड़ियों को पहले चोकोर शकल में काटा जाता है और पर मशीनों की तेजी और कारीगरों की महारत इन्हें खुबसूरत डिजाइन से मुज़िन कर देती है स्नोकर टेबल के पाए खासे चोड़े और मोटे होते हैं इसका मकसद होता है कि ये भारी टेबल को सहार सके और खेल की दूरान टेबल में जर्रा बराबर भी जुमबिश पैदाना पाए की खुबसूरती सादा लकड़ी पर सिर्फ डिजाइन बना देने तक ही महदूद नहीं होती बलकि डिजाइन बनने के बाद इसे चिकना करने और लकड़ी में मौझूद चोटे मुटे सुराखों को भरने के लिए इस पर एक बार फिर फिलिंग की जाता है इसके बाद रंग करने वाले कारीगर अपने फन की चमक और मेहनत की धमक इसमें मुनतकिल कर देते हैं यह स्नूकर टेबल का भारी भरकम चोड़ा और खुबसूरत पाया तयार हो जाता है स्नूकर में इस्तमाल होने वाली गेंदे मखसूस मिटेरियल से बनाई जाती है जो प्लास्टिक, ग्लास फाइबर और दीगर के मेह अज़जा को मिला कर तयार की जाती है गेंदे का कतर सवा 2 इंच और वजन तकरीबन 125 ग्राम होता है यह गेंदे पाकिस्तान में मकामी सता पर भी तयार की जाती है और दरामत, इसके लावा स्नूकर में इस्तमाल होने वाली चड़ी जिसे क्यू कहा जाता है बड़ी महारत से तयार की जाती है एक अच्छी क्यू स्टिक का भी खेल में एहम रोल होता है इसलिए इसकी तैयारी भी एतमाम से की जाती है जो पाकिस्तान में स्याल कोड में तैयार होती है क्यू स्टिक की आवसत लंबाई सता उन से 69 इंच होती है जबके चड़ी का कुल वजन 600 ग्राम होता है इस नुकर खेल में इस्तमाल होने वाली टेबल, स्टिक और गेंदों के लावा एक चीज़ और भी है जो खेल में एहम किरदार आदा करती है और वो है ये चोकोर सी चीज चौक, चौक स्टिक के सिरे को खुश करकती है और शौट लगाने के दुरान गेंद स्टिक के सिरे से फिसलने से बची रहती है खिलाडी को ठीक निशाना लगाने में मदद मिलती है आखरी मरहला आता है फिटिंग का हर हिस्से को सुराखों और कटिंग के जरीए बनाए गए मखसूस फ्रेम में फिट किया जाता है इसके बाद उसे नट बोल्ड के जरीए कस दिया जाता है स्टूकर टेबल का धांचा तयार हो चुका है इसके बाद इस टेबल के सबसे मखसूस हिस्से की तैयारी शुरू होती है संगे मरमर इसका लाजमी हिस्सा है संगे मरमर की सलेबों को रखकर इसका लेवल चेक किया जाता है ये स्नूकर टेबल का सबसे एहम काम है क्योंकि जर्रा बराबर भी यानि एक मिली मेटर भी टेबल किसी एक जाने जुकी तो खेल के मैयार पर फर्क पड़ता है लेवल में लाने के बाद स्क्रूर के जरीए लकडी में इसे कस दिया जाता है स्लेब लगाने के बाद इन पर फिलिंग की जाती है उसके बाद गिसाई और फिर धुलाई ताके इसका खुरदरापन खतम हो जाए अब इस पर सबस कपड़ा तान कर उसे स्टेपल कर दिया जाता है किनारे यानी बॉर्डर्स जो के पहले ही तयार करकर रख दिये गए थे नट बोल्ड्स के जरीए जोड़ दी जाते है कौनों पर बने सुराखों में गेन को नीचे गिरने से बचाने के लिए जाली से बनी पॉकिट्स लगा दी जाती है जबकि इसके उपरी हिस्से यानि टेबल पर चमरे की सलाई कर दी जाती है जिससे ना सिर्थ ठेबल की खुबब्सूरती में इजाफा होता है बलके गेन तकराकर सीधे पॉकिट्ट की जानिम जाती है इसके इलावा गेन खराब होने से भी बची रहती है पाकिस्तान में स्नूकर टेबल की तैयारी ने ना सिर्फ इस खेल को गली कूचों में पहुचा दिया बलके स्नूकर के खिलाडियों का टैलन्ट भी उभर कर सामने आया स्नूकर के बड़े खिलाडियों में से एक है जोनों ने इस खेल में कई बैरल अक्वामी टोर्नमिट जीत कर पाकिस्तान का नाम रोशन किया महम्मा यूसफ भी आ सिर्फ लूकर टैबल की तैयारी में पाकिस्तानी कारीगरों की महारत के मौतरफ है और मकामी सता पर टेबल्स की तैयारी को इस खेल के फरोग का जरिया कुरार देते हैं इस टेबल के बारे में आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह शेंडर टेबल है और यह हम पोड करते हैं चाइना से मंगाते हैं हम लेकिन हमारे पास भी माशाला ऐसे कारिगर हैं जो ऐसी टेबलें बनाते हैं और जब अपने मुल्क में ऐसी टेबलें बन रही हूं तो आ मैं समझता हूँ कि उन लोगों का बड़ा काम है जो इसको बनाने में, इसको आगे ले जाने में, देखे ना वो बनाते हैं, खिलारी लोग या जो साइबान कलब खोलते हैं, वो ही लेते हैं इसको, तो ये मैनुफेक्टरर को एक तरीके से ये करेड़िट जाता है, कि उसने ह हमें बिलकुल वैसे ही जैसे चाइना में बनती हैं, या इंग्लेंड में बनती हैं, वो ही चीज हमें बना के वो दे रहे हैं, तो इससे हमें अंदाजा कीजिए, कि अगर हम इंटरनाशनल सरकट में भी जाके केलें, तो हमें इतनी दिक्कत नहीं होगी। इस बात में कोई शक नहीं कि कलब्स की बढ़ती हुई तादाद ने इस खेल को फरोग दिया, और हर साल पाकिस्तान में स्नूकर का कोई नो कोई बड़ा टोनामिट भी जरूर होता है। इसना वर्ल्ड चैंपियन था लास्ट एर इमिचॉर के अंदर। उसने दो कोचिंग सेशन की हैं और माशाला उस कोचिंग सेशन का नतीज़ ही नहीं का कि हमें वर्ल्ड एटीम का वर्ल्ड चैंपियन मिले। पाकिस्तान में इस लूकर के टैलन्ट और इसकी मखबूलित का अंदाजा इस बात से लगाए जास्ट नहीं का जाएं उसके पूछें पूछेंग से थोड़ा बहुत बताएं। पाकिस्तान में इस लूकर के टैलन्ट और इसकी मखबूलित का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सिर्फ सिंध कप खेलने के लिए हर साल तकरीबन चार सो खिलाड़ी खुद को रिजिस्टर करवाते हैं। पाकिस्तान में यूतो सरकारी सरपरस्ती तकरीबन नहोने के बराबर है। लेकिन पाकिस्तान बिलिर्ड एंड स्नूकर एसूसियेशन किसी हद तक स्नूकर को फरोग देने में किरदार अदा कर रही है। उसको गार्नर करना, उसको सिखाना, उसको बपशुनिटी देना, टेमप्रमेंट बिल्ड करना, हमारा काम यह है। हमारा काम किसी को सिखाना नहीं है कि तुम स्नूकर सीखो उसमें टैलेंट होगा उसको शौक होना जाएगा। तो हम उपिचुनिटी प्रोवाइड करते हैं कि वो अपने स्किल को होन करें बैथर करें उसका रिजल्ट यह कि पिछले साल अगर आप देखें तो हमारी असोसियेशन बलकि हमारे प्लेयरों ने माशालला बहुत मैनत कि स्नूकर पाकिसान में ना सिर्फ तेजी से मखबूल हो रहा है बलकि नया टैलेंट भी तेजी से उभर कर सामने आ रहा है हैं तो पंजाब के अंदर ओवरॉल आइटिंग तीन हजार ये चार हजार स्नूकर पार्लर्स हैं उसी वज़े से आप देखें कि इतना टैलेंट भी आ रहा है इतने प्लेयर्स भी आ है प्लेयर्स तो अपचुनेटी से निकलते हैं जितना आप अपचुनेटी प्रोवाइ और नेश्डेशन चेमपिएन बने इस खुल जाया करता था स्कूल से आगे बसता फेकार सिदा वह रोड को पर बढ़ा है टेबल तो उसके अपर कहें खेला करते देशा दिन चाम को आया करते ते अभू ज़दा मारा करते थे लोस जार इंटहा ज़दा मारते थे लो के ना तो चार से पांच मैडल है मेरे माशाला है मुहमत अमर खान भी स्नूकर के बास सलाहियत खिलाडियों में से एक है और अंडर 18 के नैशनल चेम्पिन का एजाज रखते है मैं पिछले चार साल से खेल रहा हूँ और इसमें पांस साल चार साल से मैं ट्राइक कर रहा था मैं बहुत खुश हुई कि मैं जीता और मैं यहां पर भी आया और मुझे नैशनल सीनियर रैंकिंग में कौलिफाइंगा चांस मिला और मैं परफॉर्म भी कर रहा हूँ पाकिस्तान में सनूकर के बढ़ते हुए रुजहान का तालुक यकिनन इन खिलाडियों में से हैं जिन्होंने दुन्या में अपनी जीत से पाकिस्तान का नाम रोशन किया ये इस चीज़ की गवा है कि पाकिस्तान में सनूकर का बड़ा टैलन्ट मौजूद है माजी में सनूकर की दुन्या में मौम्द यूसफ, साले मौम्मद, हमजा अकबर, शौकत अली और नवीन परवानी जैसे खिलाडियों ने अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया और जीत का डंका बजाया जबके आज भी मौम्मद बिलाल, मौम्मद उमर और खुरम आगा जैसे खिलाडी सनूकर की दुन्या में कामियाबी के जंडे गार रहे हैं मगर इस टैलन के सामने आने का सहरा सनूकर टेबल बनाने वाले उन मकामी कारीगरों के सर है जो ने पाकिस्तान में सनूकर टेबल की तैयारी को मुम्किन बनाया और उम्रा के इस खेल को अवाम तक पहुंचाया इसनूकर की तरक्ति और आलमी सता पर पाकिस्टानी खिलाडियों की फतुहात का सिलसला जारी है जब जब कोई पाकिस्टानी खिलाडी फता पाएगा उसका क्रेडिट खिलाडी के साथ साथ स्नूकर टेबल बनाने वाले को भी जरूर दिया जाए